हैलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं AMIT SAINI। स्वागत है आपका Sadda food Adda में, जहां मैं आपके लिए टेस्टी रेसिपीज़ लेकर आता रहता हूं। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लें। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बिल्कुल dhaba style, restaurant style chana dal masala. तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने ली है एक कटोरी चने की दाल। उसको मैं एक बर्तन में डाल दूँगा और उसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। और पानी डालने के बाद इसको हम दो से तीन बार अच्छे से धो करके साफ़ कर लेंगे। लीजिए, दाल को मैंने धो करके अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसमें हम फिर से पानी डालेंगे और पानी डाल करके इसको हम कम से कम एक घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। एक घंटा हमारा हो चुका है। देखिए, दाल भी हमारी फूल करके तैयार हो गई है। देखिए, मैं इसको आपको हाथ से तोड़ करके दिखाता हूँ। देखिए, ईज़िली हमारी हाथ से भी टूट जा रही है। अब इसका जो पानी एक्स्ट्रा है वो हम निकाल देंगे और इसको कुकर में डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और इसके बाद इसमें हम डालेंगे one table spoon refined oil, या आप इसमें mustard oil भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे ढाई कटोरी पानी। पानी डालने के बाद हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और दाल को उबालने के लिए हम तीन सीटी लगवाएंगे। तीन सीटी लगवाने के बाद हम कुकर का प्रेशर खुद से रिलीज़ होने देंगे। उसके बाद ही हम ढक्कन को खोलेंगे। देखिए, दाल हमारी अच्छे से उबल गई है, अच्छे से गल गई है। अब हमें करछी से क्या करना है कि इसको हमें मैश कर देना है, जिससे अच्छे से हमारी मिक्सअप हो जाए। उसके बाद हम कढ़ाई गैस पर चढ़ाएंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और तेल को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा हमें भूनना है। जीरा भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे ये दो medium size की चॉप की हुई प्याज। प्याज डालने के बाद इसको हमें हल्का सा सोटे करना है, ज़्यादा सोटे नहीं करना है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और ये चार हरी मिर्च कटी हुई बारीक बारीक चॉप की हुई और उनको डाल करके हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है और हल्का सा इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। हमें ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ही गोल्डन ब्राउन करना है। देखिए, प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे ये दो medium size के टमाटर चॉप किए हुए, ये बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिए थे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक डालने के बाद हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद हमें जब तक टमाटर हमारे सॉफ्ट ना हो जाएं तब तक इसको हमें पका लेना है। लीजिए, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। आइए अब इसमें हम मसाले डालना शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है धनिया पाउडर, दो चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें धनिया पाउडर। ये मैंने लिया है हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच डाल रहा हूँ हल्दी पाउडर। ये मैंने लिया है गरम मसाला, एक चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें गरम मसाला। ये लिया है मैंने लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डाल रहा हूँ मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर। और मसाले डालने के बाद इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है और जब तक मसाले हमारे तेल ना छोड़ दें तब तक हमें मसालों को अच्छे से पका लेना है। लीजिए, मसाले हमारे पक करके देखिए बिल्कुल अच्छे से रेडी हैं। अब इसमें हम जो दाल हमने उबाल कर रखी हुई थी वो सारी दाल हम इसमें डाल देंगे मसाले में।
दाल डालने के बाद इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमें इसको कम से कम 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देना है। और अगर आपको दाल थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। जितनी आपकी रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से इसमें आप पानी ऐड करके दाल को पतली कर सकते हैं। और दाल को हमें पकाते टाइम पे बीच बीच में इसको चलाते रहना है करछी से, जिससे कि दाल जो है हमारी नीचे कढ़ाई में ना लग जाए। नहीं तो अगर कढ़ाई में नीचे लग जाएगी तो दाल का टेस्ट जो होगा वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसको बीच बीच में चलाते रहें। लीजिए, दाल को पकते हुए हमारे दस मिनट हो गए हैं। आइए अब इसमें हम ये थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर देते हैं। और हरा धनिया डालने के बाद इसको हमें फिर से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसको हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। दाल को दो मिनट पकाने के बाद अब हम दाल में तड़का लगाएंगे, जिससे कि क्या होगा कि दाल का टेस्ट जो हमारा होगा डबल हो जाएगा। तड़का लगाने के लिए मैंने एक चम्मच देसी घी ले लिया है और देसी घी को हम गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद इसमें हम डालेंगे चार लहसुन की कलियां चॉप की हुई बारीक बारीक। लहसुन को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है और उसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हींग। हींग डालने के बाद इसमें हम डालेंगे चार साबुत लाल मिर्च और इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ये देगी मिर्च कलर के लिए डाल रहे हैं और इनको हमें अच्छे से अब इसको मिक्स कर देना है। लीजिए, तड़का हमारा बन करके बिल्कुल रेडी है। आइए दाल में हम तड़का लगाते हैं। लीजिए, तड़का लग करके बिल्कुल रेडी है। अब तड़का लगाने के बाद हमें एक करछी लेना है और करछी से हमें दाल को हल्का सा तड़के के साथ मिक्स कर देना है। लीजिए, chana dal masala हमारी बन करके बिल्कुल तैयार है। सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें। आइए सर्व करने के लिए अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। chana dal masala की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो आइए मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और बढ़िया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.